So hi guys, this is Naveed Electrician. So आज का ये जो वीडियो है थोड़ा सा ख़ास होने वाला है। अभी आप देख सकते हैं हमारे पास है ये musical horn जो कि छः अलग अलग साउंडों से चलने वाला है, मतलब छः अलग अलग साउंड से इसके अंदर। और एक ख़ास बात क्या है इस हरन की कि आपको इस बॉक्स के अंदर तीन हरन देखने को मिलेंगे। आमतौर पे जो मार्केट में मिलते हैं हरन वो हमको सिर्फ दो हरन मिलते हैं बॉक्स में। तो अभी देख सकते हैं हमारे पास इस डब्बे में हमको तीन हरन मिल रहे हैं और एक अलग से ये देख सकते हैं कटआउट है जो कि इसको ऑपरेट करता हरन को। और ये कटआउट जो ये हरन बारह वोल्टेज पे काम करने वाला है। चाहे आपके पास ऑटो हो या बाइक में भी लगा सकते हैं, कार हो, ट्रैक्टर, किसी में भी लगा सकते हैं। और एक ख़ास बात देख सकते हैं इस बॉक्स में हमको तीन हरन मिल जाते हैं अलग अलग, और ये तीनों हरन सेम है, बस इसमें फ़र्क इतना है कि बस <clears throat> ये देख सकते हैं ये एल मॉडल, एल मतलब लो कम साउंड वाला। एक और भी ये देख सकते हैं ये भी एल मॉडल है, मतलब ये भी थोड़ा सा कम साउंड का है। और ये जो तीसरा जो देख रहे हैं आप ये एच का है, मतलब हाई साउंड। ये शुरू के जो दो थे वो लो साउंड के, ये जो बाद में देखे हम वो हाई साउंड का है। और उसके साथ हमको मिल जाता बॉक्स में ये हरन के पट्टियाँ जो यहाँ पे फिट होते, जिसकी मदद से देख सकते हैं यहाँ पे इसमें तीन पट्टी है, मतलब तीन हरन है तो इसके तीनों के तीन पट्टी दे दिया है साथ में। तो इस पट्टी की मदद से क्या है हम कहीं पर भी हो गाड़ी में फिट कर सकते हैं। और ये देख सकते हैं जो वायरिंग का आपको इतने सारे वायरिंग दिख रहे हैं, ये इन तीनों हरन के लिए तीन वायर है। वायरिंग देखने में तो बहुत है, पर आपको जब पूरा वीडियो देखेंगे तो आपको बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा। देख सकते हैं इनमें तीन वायर है, मतलब ये तीन हरन के तीन वायर जा रहे हैं केबल के साथ। और ये जो बचे हुए तीन वायर है ये थोड़ा देख सकते हैं लेंथ बड़ा है इसका। लेंथ बड़ा होने का मतलब ये है कि भाई इसको हम कनेक्शन का मतलब इसको हम बैटरी का मेन सप्लाई देंगे। ये देख सकते हैं रेड वाला जो वायर है ये पॉजिटिव का है, जिसको हम इग्निशन में देंगे। जब चाबी ऑन करेंगे तो करंट आएगा, जब चाबी बंद करेंगे तो करंट बंद होएगा। और ये जो ब्लैक वाला दिख रहा है ये बॉडी अर्थिंग है, नेगेटिव ग्राउंड, कहीं पर भी बॉडी में लगा सकते हैं। और ये जो ब्लू कलर का जो देख रहे हैं आप ये है सबसे मेन मेन जो आपको हरन का जब बटन अप्लाई करेंगे, बटन को प्रेस करेंगे तो इसमें करंट आना चाहिए, जिसकी मदद से पूरा हरन हमारा ऑपरेट होता। उससे पहले क्या करेंगे हम पट्टी को बिठा लेंगे। पट्टी बिठाने से पहले आपको एक गौर करना है, ये देख सकते हैं यहाँ पर छोटा होल है और उसके यहाँ देख सकते हैं ये बारह नंबर का होल है। तो हमको क्या करना है, बारह नंबर में नहीं चाहिए ना, ये दस नंबर का जो छोटा वाला होल है उसको यहाँ पे फिट कर देना है। ओके, देख सकते हैं अभी मैं आपको एक बिठा के बता दे रहा हूँ। तो ये देख सकते हैं अभी इसको तो एक लगा दिए हम पट्टी, और इसके साथ जो अभी और भी जो तीन हरन है तीनों को फटाफट से सेम लगा देंगे पट्टी, मतलब छोटा वाला जो होल है उसमें बिठा देंगे। बिठाने के बाद देख सकते हैं तीन कंप्लीट हो गया। अभी हमारी गाड़ी को ऑलरेडी हम जो कैप है सामने का खोल के रखे, देख सकते हैं खोल दिए। इससे पहले ऑलरेडी देख सकते हैं यहाँ पर दो हरन लगे हुए हैं। इस पर भी मैं कुछ दिनों में वीडियो बनाऊंगा कि ये भी कैसे लगाई क्या है। तो अभी तो फिलहाल हम इसको खोल रहे हैं, तो खोलने के लिए देख सकते हैं पहले से लूज़ कर लिया था मैं, इसको पहले बाहर निकाल लेंगे। निकालने के बाद ये, ये जो पट्टी देख रहे हैं आपको, ये पट्टी इंपॉर्टेंट है, जो कि शोरूम के साथ जो मतलब शोरूम से जो आता हरन गाड़ी के साथ, तो उस वो हरन जो है ना इसी पट्टी के ऊपर लगा हुआ रहता है। तो हम क्या करें, सिर्फ वो हरन को निकाल के ये पट्टी में दूसरे लगा दिए थे। अब ये जो कनेक्शन था इसका वायरों का, इसको वापस से अंदर ढकल देंगे, ताकि अब हमको जो अभी जो हरन लगा रहे हैं हम उसका कनेक्शन बिल्कुल अलग है। ओके, तो ये जो दो हरन है इसको हटा देंगे और ये जो पट्टी देख रहे हैं अभी, ये पट्टी को हमको यूज़ करना है। और ये जो दो हरन है साइड में अलग से, ये हम एक्स्ट्रा अलग से लेके लगाए थे मार्केट में, एक सौ अस्सी दो सौ रुपये में मिल जाते ये हरन लोकल मार्केट में कहीं पर भी। तो इसको क्या करेंगे, पहले हटा देंगे। हटाने के बाद जो इसका फटाफट से देख सकते हैं, ये जो पट्टी है ये आपको इंपॉर्टेंट है, ये हर गाड़ी में आती है शोरूम के साथ, यहाँ पर फिट होके आती है। तो देख सकते हैं कुछ इस तरह रहती पट्टी ऐसा ही। फिर इसके बाद जो छोटा जो हरन आता कंपनी के साथ, इसको लगा हुआ रहता है। ओके, तो अभी हम क्या कर रहे हैं, अगर आपके पास ये हरन लगा हुआ है तो हरन को निकाल दो, अगर आप सेम हरन लगा रहे तो ये। उसके बाद क्या करना है, आपको कोई एक हरन लेना है और ये जो नीचे का होल देख रहा है आपको, यहाँ एक और यहाँ दो, अभी ऐसा लगाना है आपको। तो उसके लिए सबसे पहले मैं एक ल-, पहला लगा के बताया, तो देख सकते हैं एल मॉडल का, एल मतलब लो कम साउंड वाला जो है उसको पहले नीचे लगाएंगे। अभी इसको फिटिंग कैसा करना है देख सकते हैं, ये जो उसके क्लिप है ये साइड में और ये पट्टी का मुंह ऊपर में आना और जो हरन का जो मुंह है मतलब जहाँ से साउंड बाहर आता वो नीचे की तरफ जाना। देख सकते हैं अभी जैसा आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, आप बिल्कुल ऐसा ही करना है। इससे क्या होता है, जब आप इस हरन को जब पलटा के लगाएंगे देख सकते हो कुछ इस तरह, तो ऐसा हो जाता। अगर आप गाड़ी कभी धोए भी तो इसके अंदर पानी जाने का प्रॉब्लम नहीं रहता, मतलब ज़्यादा सेफ्टी है समझ लो ऐसा करने से। और यहाँ ये जो फिट कर रहे हैं आपको, ऐसा करने के लिए आपको छोटा सा एक रिस्क करना पड़ता है। रिस्क मतलब कोई बड़ी बात नहीं है, कर सकते। आपको एक डेढ़ इंच का ऐसा बारह तेरह नंबर का बोल्ट ले लेना है। लेने के बाद ये देख सकते हैं मेरे हाथ में फेविक्विक है। फेविक्विक से क्या करना है आपको, बस आपका जो उंगली है उंगली के ऊपर बस हल्का सा एक बूंद फेविक्विक का लगाना है। लगाने के बाद ये जो बोल्ट देख रहे हैं आप, बस अपने उंगली को ऐसा चिपका दो। ओके, ये कोई बड़ा काम नहीं है, बहुत आसान है। बस देख सकते हैं अभी ये बोल्ट चिपक गया। चिपकने के बाद क्या करेंगे, अब ये जो गाड़ी के अंदर जो पट्टी ऑलरेडी लगा हुआ था देख सकते हैं, अब ये तो बोल्ट हमारे उंगली को अच्छे से पकड़ लिया। फिर अभी जैसा आप अपने स्क्रीन पे देख रहे हैं, आपको बिल्कुल ऐसा ही करना है, जिसकी मदद से क्या ये जो बोल्ट है अंदर नीचे गाड़ी में नहीं गिर के बाहर आ जाता। उसके बाद क्या करेंगे, जो एल वाला जो हरन था मतलब लो साउंड वाला, उसको यहाँ पे लगा देंगे हरन। हरन लगाने के बाद ये तेरह नंबर का जो नट है हमारे पास, उस नट को भी अच्छे से कस देंगे, फिट कर देंगे। ओके, देख सकते हैं लगा दिया हमें। फिर लगाने के बाद अपनी उंगली को बाहर निकाल लो। अब ये जो फेविक्विक जो उंगली पे लगा हुआ है वो एक दो दिन या फिर जब हाथ धोएंगे तो निकल जाता, कोई बड़ा काम नहीं है, डरने की कोई बात नहीं है। उसके बाद देख सकते हैं इसको एक अच्छे से फिट कर देंगे हम। फिट करने के बाद यहाँ एक और करना है आपको, जो इसका हरन का जो मुंह है वो नीचे की तरफ जाना है। क्यों बोलता आपको कभी गाड़ी धोए तो प्रॉब्लम नहीं होना। ओके, उसके बाद ये जो गाड़ी के साथ जो हरन की पट्टी आई थी उस पट्टी को अभी जैसा स्क्रीन पे देख रहे हैं बिल्कुल ऐसा ही हल्का सा बेंड करना है आपको, टेढ़ा करना है। टेढ़ा करने के बाद देख सकते हैं कुछ इस तरह ऐसा अंदर से बाहर ले लो उसको, देख सकते हैं बोल्ट आ गया। उसके बाद ये जो दो हरन है, एक एल और एक एच, एक कम साउंड वाला एक ज़्यादा साउंड वाला, उस दोनों हरन को कुछ इस तरह पट्टी क्या है फिट कर लो। उसके बाद क्या करेंगे, देख सकते हैं यहाँ पे पट्टी तो लगा ली, एक हाथ से इस पट्टी को रुका के रखो और एक आदमी क्या करेगा, देख सकते हैं एक पहले एक हरन को इसमें फिट कर दो, मतलब बोल्ट में अटका दो। उसके बाद ये दूसरे को भी अटका दो। उसके बाद क्या करेंगे, ये जो नट है हमारा तेरह नंबर का बारह नंबर का जो भी इसके साथ नट आया उस नट को अच्छे से टाइट कर देंगे।
टाइट करने के बाद क्या देख सकते हैं आपको अभी जैसा स्क्रीन पे देख रहे हैं बिल्कुल ऐसा एक का मुंह नीचे और दो का मुंह क्या है आपस में से अपोजिट डायरेक्शन में जैसा स्क्रीन पे देख रहे हैं ऐसा करके आपको अच्छे से इसको टाइट कर देना है। देख सकते हैं टाइट कर दिए। इसके बाद आपको क्या करना है, ये जो पट्टी अलग से लगा हुआ है देख सकते हैं यहाँ, इसको क्या कटिंग प्लेयर स्क्रूड्राइवर से थोड़ा अंदर की तरफ दबा देना है। क्यों बोलता हम इसको पहले बेंड करके अंदर बैठाए थे। ओके, तो अभी देख सकते हैं ये हमारा मतलब फाइनली बैठ गया। और यहाँ पे एक मोस्ट इंपॉर्टेंट बात आपको गौर करना है, ये जो नट देख रहे हैं आप, सॉरी जो हरन के जो बोल्ट है, नट बोल्ट है, ये बॉडी को टच होके, तो ये क्या है असल में बॉडी को टच होके नहीं रहना, अगर टच होके रहे तो आपका हरन का साउंड जो है बढ़ जाता है। उसके लिए क्या आप जैसा स्क्रीन पे देख रहे हैं आप, हल्का सा इसको पट्टी को बाहर दबाओ तो ये गैप आता है। देख सकते हैं अभी एक्शन ले रहा है, एक्शन ले रहा है, इसका मतलब क्या है, बीच इसके बीच के जो बीच का डिस्टेंस है उसमें हल्का सा मतलब ना के बराबर गैप है। अब यहाँ देख सकते हैं ये जो नट है पूरा जाके बॉडी को लग गया। अगर ऐसा रहा तो हरन का साउंड बराबर नहीं आता, बढ़ जाता। तो इसको भी क्या करेंगे, थोड़ा सा हल्का सा बाहर खींचेंगे। अभी देख सकते हैं एक और बार खींच ले, अभी देख सकते हैं मतलब हल्का सा बस थोड़ा सा गैप रखना, ज़्यादा भी नहीं। देख सकते हैं बस इतना भी रहा तो चल जाता। बस आपका जो हरन है बस हल्का सा एक्शन ले, मतलब वाइब्रेशन आगे पीछे भी हो रहा तो ओके नो प्रॉब्लम। अगर आप ज़्यादा भी बाहर टेढ़ा कर देंगे तो इसके ऊपर जो कवर आता वो नहीं बैठ सकता। ओके, ये दो बिठा दिए। उसके बाद अभी ये जो देख सकते हैं नीचे जो मुँह करके लगा, इसका भी देखो बॉडी को लगा हुआ है, तो इसको भी क्या करेंगे बस हल्का सा बेंड करेंगे, मतलब बाहर की तरफ खींच के वापस छोड़ देंगे, ताकि ये हरन के और गाड़ी का जो बॉडी है उसके बीच में हल्का सा डिस्टेंस आए, गैप आ सके। देख सकते हैं अभी इसमें आ गया, मतलब तीनों हरन में क्या हल्का हल्का सा गैप आ गया। इससे क्या होता है हमारा जो हरन का जो साउंड है प्रॉपरली मतलब जितना आना है उतना बराबर आता है। ओके, तो अभी देख सकते हैं तीनों हरन को लगा दिया हम। उससे पहले क्या करना है, ये जो इसका मुंह देख रहा है आपको हल्का सा बेंड कर लेना है। अगर आप ज़्यादा बाहर रखेंगे तो इसके ऊपर जो प्लास्टिक आता है वो नहीं बढ़ सकता। ओके, तो देख सकते हैं कुछ इस तरह इस डायरेक्शन में आपको लगा लेना है। लगाने के बाद क्या करेंगे, एक बार ये जो कवर है इसका लगा के मतलब सैंपल हल्का सा देख लेंगे कि भाई टच हो रहा नहीं हो रहा। तो अभी हम हम जो फिट कर रहे हैं इसमें तो कोई टच नहीं हो रहा, तो ये परफेक्ट है। ओके, मतलब इसमें अभी कोई ऑब्जेक्शन नहीं है। अब इसके बाद क्या करेंगे, मतलब हमारा हरन तो फिट हो गया। अभी ये जो कटआउट है इसके बारे में देख सकते हैं, यहाँ पे तीन केबल है, तीन केबल में भी दो दो वायर है। तो आपको एक गौर करना है, देखो यहाँ पर इंपॉर्टेंट जानकारी है। इसमें देखो तीन केबल से ब्लैक कलर के एक दो तीन, इसमें पहले केबल में देख सकते हैं रेड कलर का वायर है, ओके एक में है। तो ये देख सकते हैं अभी दूसरे में भी रेड कलर का वायर है, ये हो गए दो वायर, दो केबल में दो। अब ये देख सकते हैं तीसरा है, तीसरे के अंदर भी रेड वाला केबल है। ओके, पर एक एक तो क्या है तीनों एक कलर के रेड केबल के, जब उसके अपोजिट डायरेक्शन में देखेंगे आप तो यहाँ पर अलग अलग कलर है, मतलब एक येलो है, एक वाइट है और एक ग्रीन है। इसका मतलब क्या है, देखो कोई कंफ्यूज होने की बात नहीं है, बस एक जो रेड कलर का है वो मेन है और उसके साथ जो भी अलग अलग कलर है वो अर्थिंग के वगैरह बोल सकते हो। ओके, तो देख सकते हैं रेड के साथ एक ग्रीन है, फिर और एक रेड के साथ येलो है, रेड के साथ एक वाइट है, मतलब ये तीन अलग अलग कलर है। इसका मतलब क्या है बोले तो ये आपके पास जो तीन हरन है ना, वो तीनों वायरों में इसका मतलब सिंबल दे दिया है। देख सकते हैं यहाँ पे पिनों के बाद येलो कलर है, इसका जो प्लास्टिक येलो कलर देख सकते हैं। यहाँ पे जो पिन के बाजू जो प्लास्टिक है वो वाइट है।
और यहाँ के जो नीचे के हरन में देख सकते हैं पिन के बाजू ग्रीन कलर है। अभी जो मैं बताया था आपको कि तीनों वायर में जो कलर अलग अलग देख सकते हैं, अभी रेड प्लस येलो है, इसका मतलब क्या है, ये इस वाले हरन का वायर है, समझ गए। उसके बाद देख सकते हैं व्हाइट है, व्हाइट प्लस रेड मतलब ये इस वाले हरन का वायर है। ओके, ये हो गया हमको दो। अब ये जो तीसरा है वो भी ग्रीन का है। ओके, तो ये तीनों को तीन लगाना है। उसके लिए हम क्या करेंगे, जो तीनों मतलब कटआउट से जो वायर बाहर आ रहा उसको क्या करेंगे, गाड़ी के अंदर से क्या करेंगे हम बाहर की तरफ निकालेंगे। देख सकते हैं कुछ इस तरह, ये एक देख सकते हैं एक वायर बाहर आ गया, वह पहला व्हाइट वाला, मतलब जो दो जोड़ी के आते, उसके बाद येलो आ गया, देख सकते हैं दो हरन के वायर आ गए। अब ये जो तीसरा था ग्रीन वाला ये भी आ गया, मतलब हम तीनों हरन के वायर भी तीनों के तीन मतलब बाहर आ गए। आपको जब ये वायर लगा रहे तो आपको बस कलर ध्यान में रख लेना है, अगर उल्टा सीधा भी हो गया तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, जलना करने का ऐसा प्रॉब्लम नहीं रहता, बट क्या होता थोड़ा सा साउंड कम हो जाता है या फिर बहुत ही कम हो जाता है। उसके लिए आपको क्या है, जब ये आप पिन लगा रहे तो थोड़ा सा कलर को देख के लगा लो। देख सकते हैं यहाँ पर ग्रीन है तो ग्रीन कलर में आपका green red and green colour जो है ये केबल लगा दो, बस इसका कनेक्शन हो गया, बस इतना ही था। अब ये जो हरा है ये व्हाइट वाला है, तो व्हाइट वाले हम क्या करेंगे, रेड प्लस व्हाइट और उसके बाद उसका येलो है तो इसको क्या करेंगे व्हाइट प्लस रेड, मतलब हर कलर मैच कर देंगे। मैच करने के बाद देख सकते हैं एक दो तीन ये तीनों हरन को भी लगा दिए। और ये जो हरन का जो वायर डाले थे हम अंदर से, अब यहाँ देख सकते हैं तीनों हरन के जो केबल से क्लिप लगा दिए। लगाने के बाद अब इस कटआउट के साथ आपको और तीन वायर बच गए, देख सकते हैं एक है रेड, एक है ब्लैक और एक ब्लू। तो क्या करेंगे सबसे पहले यहाँ पर एक बात गौर करेंगे आप, जब ये हरन आपका कंपनी के साथ आया था तो यहाँ से एक वायर निकाले आप, ये जो वायर देख रहे हैं आप, ये ऑलरेडी जो कंपनी से जो सिंगल हरन आता उसको वायर लगा हुआ रहता है हर गाड़ी में, चाहे आपके पास बी एस फोर की गाड़ी हो, सिक्स की गाड़ी हो, ऑटो हो या ऑटो के अलावा और भी गाड़ियाँ हैं तो सेम कनेक्शन रहता है, दो वायर आपको हरन के साथ लगे हुए रहते हैं। तो ये दो वायरों में आपको क्या करना है, देख सकते हैं एक वायर ऑलरेडी कटा हुआ है, इसके साथ में देखो एक ग्रीन कलर का वायर है और एक वाइट प्लस ब्लैक है। तो ये जो वाइट प्लस ब्लैक कलर का वायर है ये मेन वाला है। अभी हमको इस मेन करंट से मतलब इसमें पॉजिटिव सप्लाई होता है, इससे हमको कोई लेना देना नहीं है, मतलब ये अभी हमारे कोई काम का नहीं है, इसको काट दो। इसको इसलिए काटो बोल रहा कि मैं इग्निशन से कोई लेना देना रहता नहीं रहता, इसको ये डायरेक्ट बैटरी से रहता, इसलिए क्या हमको काट दे रहे हैं हम ये वायर को। अभी जो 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 ग्रीन कलर का जो वायर दिख रहा है अभी आपको मेरे हाथ में, ये वायर क्या है, जब हम बटन अप्लाई करेंगे मतलब जो हरन का बटन है वो दबाएंगे तो इसमें अर्थिंग आता है, ग्राउंड सप्लाई होता है इसमें। तो ये जो ग्रीन कलर का वायर है इसमें क्या करेंगे, जो कटआउट के साथ देख सकते हैं इस वाले कटआउट में जो ब्लू कलर का वायर है, मैं आपको स्टार्टिंग में ही बोला था ये रेड और ब्लैक छोड़ के जो ब्लू कलर का वायर है इसको बटन के जो सप्लाई है उसमें देंगे, जब हम बटन दबाएंगे तो इसमें करंट आना, ग्राउंड आना। ओके, तो ये जो ग्रीन कलर का वायर है इसमें हम इसको जोड़ देंगे ताकि हम जब बटन दबाएंगे हरन का तो इसमें हमको ग्राउंड सप्लाई हो सके। ये होने के बाद इसको क्या अच्छे से टेप मार दो। ओके, तो अभी ये एक हो गया, अभी आपको देख सकते हैं ये तो कंप्लीट हो गया बटन का। अभी हमको क्या करना है, बैटरी का जो बारह वोल्टेज की सप्लाई है मेन, मतलब प्लस और माइनस दोनों को इसमें सप्लाई देना है। इसके लिए हमको क्या करेंगे, देख सकते हैं यहाँ पे भाई है, मतलब एक और आदमी के साथ क्या करेंगे, इस मतलब अभी जो हमारा कटआउट है राइट साइड में, तो उसको क्या करेंगे लेफ्ट साइड ले लेंगे। जो वायर है ना मेन और अर्थिंग, मतलब जो रेड एंड ब्लैक दो वायर है उसको क्या करेंगे लेफ्ट साइड ले लेंगे।
लेफ्ट साइड लेने के बाद देख सकते हैं ये हमारा की सेट चाबी गड्ढा है, उसके बिल्कुल नीचे ही देख सकते हैं अभी जैसा वीडियो में देख रहे हैं, यहाँ पे देखो आपको तीन चार क्लिप्स सॉकेट मिल जाएंगे कपलर। तो ये जो सबसे बड़ा कपलर है ये चाबी का है, मतलब इग्निशन का। इसमें क्या रहता है आमतौर पे नहीं, हर गाड़ी में चाहे बी एस सिक्स हो या बी एस फोर, दोनों में same as it is connection है। इसमें छः वायर का एक कपलर है। तो आपको क्या करना है, ये वायर देखो अच्छे से गौर से, ये रेड प्लस हल्का सा इसके ऊपर व्हाइट कलर का पट्टी लगा हुआ है, देख सकते हैं, मतलब रेड कलर का ये वायर पर उसके ऊपर हल्का सा व्हाइट कलर का पट्टी लगा हुआ है। इसका मतलब क्या है, ये बारह वोल्टेज सप्लाई का तो है ही, पर ये इग्निशन का है। मतलब जब आप चाबी ऑन करेंगे तो इसमें करंट सप्लाई होता, जब आप चाबी को ऑफ करेंगे तो करंट सप्लाई बंद हो जाता है इसमें। ओके, तो ये जो हमारा कटआउट के साथ जो रेड कलर का वायर आ रहा था हमको इसमें ऐड कर देना, मतलब इस वायर के साथ जोड़ देना है, ताकि जो हमारा हरन है जब हम चाबी ऑन रखेंगे तो ही हरन बजता, जब आप चाबी ऑफ कर देंगे तो हरन नहीं बजता। उसके लिए ये वायर में जोड़ना है आपको। ओके, तो ये वायर में भी जोड़ दिए, अभी इसको अच्छे से टेप मार दिए। और एक वायर बच गया, देख सकते हैं, ये तो मेन लगा दिए हम। और एक ये जो वायर है ये नेगेटिव, मतलब बॉडी का, कहीं भी चाहे तो आप कहीं भी बॉडी में ग्राउंड में लगा दे सकते हैं, बॉडी में कोई नट बोल्ट खोल के भी लगा दे सकते हैं। नहीं भाई, अगर आप वायरिंग में ही लगाना चाह रहे हैं तो आपको इसी के पीछे, बिल्कुल इसके पीछे देख सकते हैं, यहाँ रेड वाला एक कपलर है, उसके बाद एक और ग्रीन वाला कपलर, ये दोनों में भी अर्थिंग वायर आपको अर्थिंग सप्लाई मिल जाता। तो हम क्या करने वाले हैं, अभी ये रेड कलर का जो कपलर है इसको खोलेंगे, देख सकते हैं इसको खोले, मतलब ये पैक है तो इसको हल्का सा क्या हम ब्लेड से थोड़ा सा काट लेंगे, वायर को नहीं काटना है, बस ये जो स्लीव है ऊपर का जो पाइप है उस पाइप को काटेंगे। पाइप को काटने के बाद देख सकते हैं थोड़ा सा हटा लिए। हटाने के बाद इसमें आपको करीब करीब नौ वायर मिलेंगे। तो नौ वायर में से आपको यहाँ पे डरना घबराना नहीं है, बस इस वायर, इस जो कपलर में आपको अर्थिंग वायर पहचानने का सबसे आसान तरीका क्या है, देखिए उसमें अलग अलग किस्म के हर जो नौ वायर है हर वायर अलग अलग किस्म का है, पर आपको जो अर्थिंग वायर पहचानने का जो है ना, देख सकते हैं ये वाला भी नहीं होता, ब्लैक दिख रहा पर ये अर्थिंग नहीं होता, ये ग्रीन। और इसके बाद अभी ये जो देख रहे हैं मेरे हाथ में ये वाला अर्थिंग है। आपको इसको कैसे पहचानना है बोलते देखो ये पूरा ब्लैक कलर का रहता पर उसके ऊपर हल्का सा येलो कलर का, मतलब पीले कलर का पट्टी लगा हुआ रहता दोनों तरफ, देख सकते हैं। ये वायर है असल में black colour, total black colour है, पर इसके ऊपर क्या है दो तरफ से, दोनों तरफ से येलो कलर का मतलब पीले कलर का हल्का सा पट्टी लगा हुआ है। तो ये है हमारा अर्थिंग वायर। अगर आपको ये कंफ्यूज हो रहा तो आप कहीं भी बॉडी में भी कोई भी नट बोल्ट खोल के भी इसमें दे सकते हो। ओके, तो अब हम ये क्लिप को काट देंगे। काटने के बाद हमको क्या करना है, ये जो अर्थिंग वाला जो वायर है इसको इसमें जोड़ देंगे। ओके, बस इसमें इसको जोड़ के अच्छे से कटिंग प्लेट से बेंड करेंगे और इसको टेप मार देंगे। और एक बात, अगर आपको ये जो हरन है आपको खरीदना है तो इसी वीडियो के नीचे लिंक है, देखो डिस्क्रिप्शन में जाओ ऑनलाइन खरीद लो। और एक इंपॉर्टेंट बात, अगर आप ये वीडियो दिसंबर 2021 में देख रहे हैं तो दिसंबर 25 के बाद से आपको अमेजोन पे अवेलेबल हो जाएगा ये। अगर आप ये 2022 में जनवरी फरवरी उसके बाद के महीनों में देख रहे हैं तो इसी वीडियो के नीचे लिंक है, मैं ऐड कर दूंगा, तो जाओ क्लिक करो और ऑनलाइन ख़रीद लो। और इसका टेस्ट करेंगे कि क्या है ये, कैसे बज रहा, तो एक बार इसका टेस्ट देख लेंगे।